आप सबका स्वागत है आपके अपने इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज के स्टूडियो में हम देखने वाले तीन ड्रीम इलेवन की winning teams WOR versus LAN के बीच की। तो जैसे कि आपको मैंने मैच का हाईलाइट करके दिखा दिया, इंग्लिश टी ट्वेंटी ब्लास्ट की ये मैच है जिसको जिस पर आपको क्लिक कर लेनी है। और अगर अब तक आपने यहाँ पे टीम नहीं बनाई है तो कोई बात नहीं, क्रिएट अ टीम पर क्लिक कीजिए जो नीचे ऑप्शन आपको दिख रहा है। लेकिन मैं ऑलरेडी चार टीमें बना के रख चुका हूँ, जिसे एक एक करके मैं आपको एडिट करके दिखाता जाऊँगा किस किस को लेना है, किसको नहीं लेना है, कैप्टन और वाइस कैप्टन किसे बनाना है, ये सब बातें मैं आपको बताऊँगा। लेकिन वीडियो को शुरू करने से पहले रिक्वेस्ट ज़रूर करूंगा कि अगर आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करना ना भूले, ताकि ऐसे वीडियो आप तक पहुंचते रहे और आप अच्छे से अर्निंग करते रहे। तो दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं my team पर क्लिक करके और पहली टीम को मैं आपको एडिट करके दिखा देता हूँ। तो आपको बता दूं कि काफ़ी ऐसे प्लेयर्स हैं यहाँ पर जिनका परफॉर्मेंस भी अच्छा है और हम उनको जानते भी हैं, लेकिन शायद ये भारत के खिलाफ जो सीरीज इंग्लैंड के होने वाली है उसके लिए जा चुके हैं, इसीलिए वो इस मैच में अवेलेबल नहीं रहेंगे। तो अब बात करते हैं सबसे पहले कीपिंग की। तो आपको से आप देख सकते हैं पी सॉल्ट का परफॉर्मेंस अच्छा रहा है, डी विलास का भी परफॉर्मेंस अच्छा रहा है। तो पहली टीम में मैं इन दोनों के साथ जाऊंगा ताकि आपको ज़्यादा से ज़्यादा पॉइंट मिल सके और आप ग्रैंड लीग जीत सके। इसके बाद बैटिंग की बात करें तो बैटिंग में ऑफकोर्स कॉलिन मुनरो को लूँगा, टिम डेविड को लूँगा और एस क्राफ्ट को लूँगा। दोस्तों मोस्टली ज़्यादा से ज़्यादा मैं इन तीनों के साथ ही जाऊंगा, कहीं कब कहीं कहीं मैं ज़रूर चेंजेस करने की पूरी कोशिश करूंगा। तो अब इन तीनों के अलावा अगर बात करें ऑलराउंडर्स की तो यहाँ पे मेरे पास तीन ऑलराउंडर है। बी डी ओलिवरा, हाँ इनका परफॉर्मेंस शुरुआत में काफ़ी शानदार रहा था पाँच पाँच छः मैचेस, उसके बाद थोड़ा डाउन हुआ और अब उनका परफॉर्मेंस मिला जुला रहा है। इसके अलावा मोइन अली को मैं लूँगा, डीजे ब्रावो को भी लूँगा, इनका भी परफॉर्मेंस काफ़ी बढ़िया रहा है। तो इन तीनों को इस टीम में शामिल करूंगा एज अ ऑलराउंडर। बैटिंग और बॉलिंग दोनों में आपको अच्छे खासे पॉइंट दिला सकते हैं। गेंदबाजी की अगर बात करें तो देख सकते हैं टी हार्टली भी मेरे पास हर टीम में करीब करीब रहेंगे। आर ग्लेसॉन को मैं ग्लिसॉन को भी इस टीम में शामिल करूंगा और तीसरे है पी ब्राउन को भी मैं इस टीम में शामिल करूंगा। तो यहाँ पे आपके पास और भी कुछ ऑप्शंस है, लेकिन फ़िलहाल हम तीन ही गेंदबाजों को ले सकते हैं। तो हमने तीन ऑलरेडी अच्छे खासे गेंदबाजों को सिलेक्ट कर लिया है, जिससे आपको अच्छे खासे पॉइंट मिलने वाले हैं। अगर बात करें कंटिन्यू पर क्लिक करके के कैप्टन और वाइस कैप्टन की, तो यहाँ पे मैं कैप्टन के साथ जाऊँगा, ऑफकोर्स टिम डेविड के साथ। काफ़ी शानदार परफॉर्मेंस रहा है और काफ़ी ज़्यादा लोगों ने इनको पसंद दी है एज अ कैप्टन। लेकिन वाइस कैप्टन की अगर बात करें तो मैं सबसे ज़्यादा लोगों ने पसंद दी है बी डी ओलिवरा को। जैसे कि ऑलरेडी मैं आपको बता चुका हूँ कि इनका परफॉर्मेंस ठीक ठाक रहा है, पिछले कुछ मैचेस में तो बहुत ही ख़राब रहा है। तो मैं उनके साथ कैप्टन और वाइस कैप्टन के लिए शायद ही नहीं जाऊंगा।
मोइन अली को इस टीम का वाइस कैप्टन बनाऊंगा। चलिए टीम प्रीव्यू करते हैं। सबसे पहले तो देख लेते हैं कि बैटिंग में हम बैटिंग के पहले तो कीपिंग में हमने दो कीपर को चूज़ किया है, दोनों के दोनों बेस्ट है, अच्छे खेल रहे हैं, मिला जुला परफॉर्मेंस रहा है। पी सॉल्ट और डी विलास दोनों का काफ़ी मतलब अच्छी बैटिंग कर सकते हैं, कीपिंग भी कर सकते हैं अच्छी और शानदार स्ट्राइक रेट से बैटिंग करते हैं। इसके अलावा तीन बैट्समैन है मेरे पास, एस्क्राफ्ट, टिम डेविड और कॉलिन मुनरो। इसके अलावा अगर बात करें ये तीनों बैट्समैन हम मेरे पास हर टीम में रहेंगे, लेकिन आ, कुछ ना कुछ चेंजेस करने की मैं ज़रूर कोशिश करूंगा। अगर बात करें ऑल ऑलराउंडर्स की तो बी डी ओलिवरा है, डी ड्वेन ब्रावो है, मोइन अली है। गेंदबाजी की बात करें तो टी हार्टली को लिया है, आर ग्लिसॉन को लिया है ये और पी ब्राउन को लिया है। तो कुल मिला के एक अच्छा खासा हमारा कॉम्बिनेशन बन चुका है, एक अच्छी खासी टीम बन चुके हैं। तो अगर बात करें तो इस टीम को आप ग्रैंड लीग के लिए यूज़ करेंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा, लेकिन स्मॉल लीग के लिए भी यूज़ ज़रूर कर सकते हैं ताकि आपको दोनों लीगों में शानदार आपका जीत मिल सके। क्योंकि दोस्तों हमने यहाँ पे काफ़ी अच्छे अच्छे प्लेयर लिए हैं, तो इसीलिए ये टीम आप ग्रैंड लीग पर और स्मॉल लीग दोनों पर भी लगा सकते हैं और दोनों लीगें आप इस टीम पर लगा सकते हैं। अगर बात करें मैं आपकी जगह दोस्तों, अगर बात करें कि टिम डेविड को कप्तान और मोइन अली को वाइस कैप्टन बना रहा हूँ, और टिम डेविड का परफॉर्मेंस काफ़ी शानदार रहा है, मुंबई की तरफ से भी काफ़ी बढ़िया खेले थे आईपीएल में। तो और मोइन अली तो हम सबको पता है काफ़ी बढ़िया ऑलराउंडर है, बैटिंग भी अच्छी कर सकते हैं, गेंदबाजी भी अच्छी कर सकते हैं, तो इनको वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। अगर आप चाहे तो उल्टा भी कर सकते हैं, मोइन अली को कप्तान और टिम डेविड को वाइस कैप्टन भी बना सकते हैं, लेकिन टिम डेविड का परफॉर्मेंस ज़्यादा बेटर है तो इसीलिए मैं इस तरह से कर रहा हूँ। तो कुल मिला के इस टीम को अभी क्लोज कर लेते हैं, सेव कर लेते हैं और दूसरी टीम मैं आपको दिखा देता हूँ किस तरह से बनी है। दूसरी टीम की अगर बात करें तो यहाँ पे मैंने कीपिंग में यहाँ पे एक ही कीपर के साथ जाऊंगा, वो है पी सॉल्ट। इसके अलावा किसी और को मैं इस टीम में नहीं लूँगा। बैटिंग पर चलते हैं तो जैसे कि मैंने बताया था तीन बैट्समैन तो मेरे पास है ही, कॉलिन मुनरो मेरे पास है, टिम डेविड भी मेरे पास रहेंगे और एस क्राफ्ट भी मेरे पास रहेंगे। और चौथे जो बैट्समैन है ई पोलॉक, ये भी अच्छे प्लेयर है, इनका भी परफॉर्मेंस ठीक ठाक रहा है, तो इनको भी मैं ज़रूर सिलेक्ट कर लूँगा ताकि आपको ज़्यादा से ज़्यादा से ज़्यादा पॉइंट मिल सके अगर ये अच्छा परफॉर्मेंस करे तो। अगर बात करें ऑलराउंडर की तो यहाँ पे मैं तीन ही ऑलराउंडर के साथ जाऊँगा, मोइन अली, बी डी ओलिवरा और डीजे ब्रावो। तो तीन ऑलराउंडर फिर से मेरे पास है और तीनों को आप इस टीम में शामिल कर सकते हैं, तीनों के साथ जा सकते हैं, तीनों पर भरोसा कर सकते हैं। अगर बात करें गेंदबाजी की तो देख सकते हैं गेंदबाजी में मैंने आर ग्लिसॉन को तो लिया ही है, पी ब्राउन को भी लिया है और टी हार्टली को भी इस टीम में शामिल कर रहा हूँ। तो शानदार परफॉर्मेंस रहा इन तीनों का, तो ज़रूर आप इन तीनों के साथ जा सकते हैं, इन तीनों को अपने टीम में शामिल कर सकते हैं, तो ज़रूर आप इस तरह से कर सकते हैं। चलिए दोस्तों कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे और देखेंगे कि कैप्टन और वाइस कैप्टन हम किसे बना सकते हैं। तो मैं इस टीम का कैप्टन बनाने जा रहा हूँ आर ग्लिसॉन को। जी हाँ दोस्तों, काफ़ी शानदार गेंदबाजी कर रहे हैं और विकेटें भी अच्छी निकाल रहे हैं, तो ज़रूर आप इनके साथ जा सकते हैं, एज अ कैप्टन इन पर भरोसा कर सकते हैं। और अगर बात करें वाइस कैप्टन की तो पी सॉल्ट को वाइस कैप्टन बनाऊंगा। हम सबको पता है काफ़ी बढ़िया बैट्समैन है, काफ़ी अच्छी बैटिंग तो कर ही लेते हैं, लेकिन काफ़ी अच्छी कीपिंग भी करते हैं, फील्डिंग काफ़ी शानदार है इनकी, तो ये फील्डिंग में भी हमें अच्छे खासे पॉइंट दे सकते हैं, तो इसीलिए यहाँ पर इनको वाइस कैप्टन बना सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए दोस्तों टीम प्रीव्यू करते हैं। सबसे पहले अगर बात करें तो कीपिंग में मैंने पिछली टीम में दो कीपर लिए थे, लेकिन इस बार एक ही कीपर को लूँगा, पी सॉल्ट को। इसके अलावा किसी और कीपर के साथ मैं नहीं जाऊँगा। कॉलिन मुनरो है मेरे पास, एस क्रॉफ्ट है, ई पोलॉक है, टिम डेविड है। तो ये चार अच्छे खासे शानदार बैट्समैन भी हमारे पास है, जो कि आपको अच्छे खासे बैटिंग करके अच्छे खासे पॉइंट दिलाने वाले हैं और काफ़ी बढ़िया भी प्लेयर खेलते हैं। अगर बात करें ऑलराउंडर की तो डीजे ब्रावो है, मोइन अली है, बीडी ओलिवरा है। अगर आप ओलिवरा को ड्रॉप करेंगे तो आपको और एक ऑप्शन मिल सकता है, आप मतलब ऑलराउंडर में और एक दो ऑप्शन अच्छे हैं जिनको आप चूज़ कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे बीडी ओलिवरा के साथ ही जा रहा हूँ। अगर बात करें गेंदबाजी के तो आर ग्लिसॉन है, पी ब्राउन है और टी हार्टली है। ये तीनों भी अच्छे खासे गेंदबाज है, ज़रूर आप इन तीनों के साथ जा सकते हैं, इन तीनों को अपनी टीम में ले सकते हैं। अगर बात करें कैप्टन और वाइस कैप्टन की तो सबसे पहले तो आर ग्लिसॉन को कप्तान बना रहा हूँ और काफ़ी बढ़िया गेंदबाजी कर रहे हैं दोस्तों और अच्छी खासी विकेटें इनको मिलती है। तो अगर ये इस बार भी अच्छा शानदार गेंदबाजी करते हैं और अच्छी खासी विकेटें निकालते हैं तो काफ़ी फ़ायदा हो सकता है, इसीलिए मैं इनको कप्तान बना रहा हूँ। तो वही पी सॉल्ट की अगर बात करें तो काफ़ी शानदार बैटिंग तो है ही, लेकिन उसके अलावा कीपिंग में पॉइंट दे सकते हैं एक्स्ट्रा, हमें बैटिंग में के साथ साथ स्टंपिंग, रनआउट या कैचिंग के एक्स्ट्रा पॉइंट मिल सकते हैं और ये आठ आठ पॉइंट भी कभी-कभी काफ़ी इंपॉर्टेंट साबित हो जाते हैं, तो इसीलिए इन दोनों को कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाना काफ़ी फ़ायदेमंद साबित हो सकता है। तो इसीलिए इन दोनों को कैप्टन और वाइस कैप्टन बना रहा हूँ दोस्तों। काफ़ी बढ़िया टीम बन चुकी है। इस टीम को भी अगर आप चाहे तो ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कर सकते हैं, आप चाहे तो स्मॉल लीग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मेरी, मेरा मानना है कि ग्रैंड लीग के लिए ज़्यादा बेटर टीम रहेगी स्मॉल लीग से भी। फिर भी अगर आप दोनों लीग भी लगाते हैं, एक ग्रैंड लीग और एक स्मॉल लीग, तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप इस तरह से भी ज़रूर कर सकते हैं। लेकिन एक ही लीग लगाते हैं तो सिर्फ ग्रैंड लीग लगाइएगा, स्मॉल लीग मत लगाइएगा। इस टीम को भी अभी क्लोज करते हैं और तीसरी और आखिरी टीम में आपको दिखा देता हूँ किस तरह से बनी है।
तीसरी टीम की बात करें तो मैं यहाँ पर फिर से दो कीपर के साथ जा रहा हूँ। ऑफकोर्स डी विलास को ले रहा हूँ और जी रॉड्रिक को इस टीम में शामिल कर रहा हूँ। इनका भी परफॉर्मेंस पिछले दो मैचेस में अच्छा रहा है। अगर बात करें तो हाँ, काफ़ी कम मैचेस खेलने को मिली है, लेकिन पिछले दो मैचेस में अच्छा परफॉर्मेंस रहा, तो एक टीम में आप कम से कम इनको शामिल कर सकते हैं, इन पर भरोसा कर सकते हैं। बैटिंग की बात करें तो कॉलिन मुनरो है, टिम डेविड है, फिर से वही एस्क्रॉफ्ट है। यहाँ पे अगर आप चेंजेस करना चाहें तो ई पोलॉक को अगर लेना चाहे तो ले सकते हैं। इसके अलावा वो आपके पास ज़्यादा कुछ ऑप्शन है नहीं। आर जोन्स को अगर लेना चाहे तो उनको भी ले सकते हैं, लेकिन परफॉर्मेंस इतना अच्छा नहीं रहा है। अगर बात करें ऑलराउंडर की तो एक ही ऑलराउंडर के साथ जाऊंगा, वो है डीजे ब्राव। इसके अलावा किसी और को मैं नहीं नहीं लूँगा। तो अगर बात करें गेंदबाजी की तो सबसे ज़्यादा ऑप्शन यहाँ पे गेंदबाजी में मेरे पास इसी टीम में रहेंगे। एलवुड को ले रहा हूँ, उसके बाद आर ग्लिसॉन को भी ले रहा हूँ, पी ब्राउन को भी ले रहा हूँ, टी हार्टली को भी ले रहा हूँ यहाँ पे, और पांचवें जो गेंदबाज है एम स्टेनली को भी इस टीम में शामिल कर रहा हूँ। तो इस तरह से पांच अच्छे खासे गेंदबाज मैंने इस टीम में लिए, जो कि अगर अच्छे खासे विकेटें लेते, मतलब वैसे तो इनको ही विकेटें जाने वाली ज़्यादा से ज़्यादा, तो आपको पॉइंट काफ़ी ज़्यादा मिल सकते हैं, इसीलिए इन पांचों को एक टीम में शामिल कर रहा हूँ। ज़रूर आप इस तरह से कर सकते हैं, इन पर भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं। तो कुल मिला के एक अच्छी खासी टीम बन चुकी है। फिर से कंटिन्यू पर क्लिक करते हैं और देख लेते हैं कैप्टन और वाइस कैप्टन कैसे बना सकते हैं। तो यहाँ पर अभी तक मैंने स्क्रॉफ्ट और कॉलिंग कॉलिन मुनरो को कुछ भी नहीं बनाया था, तो यहाँ पे मैं उनके साथ जाऊँगा एज अ कैप्टन और वाइस कैप्टन, इनको ज़रूर चूज़ करूँगा। जैसे कि आप देख पा रहे हैं स्क्रॉफ्ट को कैप्टन और कॉलिन मुनरो को मैं वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। तो काफ़ी कम लोगों ने इन पर भरोसा किया है। इसके बाद टीम प्रीव्यू कर लेते हैं। सबसे पहले तो मैंने दो कीपर वापस लिए, लेकिन पी सॉल्ट को इस टीम से मैंने ड्रॉप किया है। अगर बात करें तो कीपिंग में डी विलास को भी लिया है और जी रॉड्रिक को इस टीम में शामिल कर रहा हूँ। इनको अभी तक एक भी टीम में नहीं ले पाया था, एक टीम में ज़रूर आप इनको लीजिएगा, काफ़ी फ़ायदे में रह सकते हैं अगर ये अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं तो। गेंदबाज अगर बल्लेबाजी की बात करें तो वही तीन बल्लेबाजी ऑलरेडी हम ले चुके हैं, कॉलिन मुनरो है, स्क्रॉफ्ट है और टिम डेविड है। इसके अलावा किसी और को मैं इस टीम में शामिल नहीं कर रहा हूँ। अगर बात करें ऑलराउंडर की तो यार डीजे ब्रावो है मेरे पास, बाकी किसी और को मैं इस टीम में शामिल नहीं करूँगा। गेंदबाजी की बात करें तो यहाँ पे पांच ऑप्शन मैंने दिए आपको, एलवुड को लिया है, आर ग्लिसॉन को लिया है, पी ब्राउन को लिया है, टी हार्टली को लिया है और एम स्टैनली को लिया है। तो इस तरह से पांच अच्छे खासे गेंदबाज मैंने लिए, जिससे आपको सभी की सभी अगर कुछ एक एक विकेट निकाल लेते हैं तो काफ़ी फ़ायदा हो सकता है। एक एक नहीं, माफ़ कीजिएगा, दो दो अगर विकेट निकालते हैं तो काफ़ी शानदार फ़ायदा होगा। तो इसीलिए इस दोनों को मैं इन पाँचों को एक टीम में ले रहा हूँ और इन पाँचों अगर अच्छी विकेटें लेते हैं तो काफ़ी फ़ायदा हो सकता है। बात करें कैप्टन और वाइस कैप्टन की तो स्क्रॉफ्ट को बैटिंग माफ़ कीजिएगा कैप्टन बना रहा हूँ और कॉलिन मुनरो को वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। आप उल्टा भी कर सकते हैं, मुनरो को कैप्टन और क्राफ्ट को वाइस कैप्टन भी बना सकते हैं। या फिर आ, मैंने जिन जिन को वाइस कैप्टन बनाया, अगर आप मल्टीपल टीम लगाते हैं तो उनको कहीं ना कहीं कैप्टन भी बनाते तो भी काफ़ी शानदार रहेगा, आपको फ़ायदा हो सकता है, ग्रैंड लीग जीत जाए या फिर अच्छी खासी अर्निंग ज़रूर कर सकते हैं। तो फिर से कहूँगा स्क्रॉफ्ट को कैप्टन और मुनरो को वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। तो कुल मिला के एक अच्छी खासी टीम बनी है, थोड़ी हटके भी है दोस्तों, जिस इस वजह से इस टीम को ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिएगा, स्मॉल लीग के लिए यूज़ मत कीजिएगा। थोड़ी मतलब ग्रैंड लीग के लिए तो काफ़ी शानदार टीम है, लेकिन स्मॉल लीग के लिए थोड़ा रिस्की टीम है, तो आप ज़रूर ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिएगा, स्मॉल लीग के लिए यूज़ मत कीजिएगा। तो कुल मिला के एक अच्छी खासी टीम बन चुकी है, इसे भी क्लोज कर लेते, सेव कर लेते और चौथी और आखिरी टीम मैं आपको दिखा देता हूँ किस तरह से मैंने बनाई है। चौथी और आखिरी टीम की अगर बात करें तो यहाँ पे मेरे पास फिर से एक ही कीपर शामिल रहने वाले और वो है पी सॉल्ट को मैं इस टीम में नहीं लूँगा, डी विलास को इस टीम में शामिल करूँगा। इनको ही अकेले को इस टीम में लूँगा क्योंकि इनका परफॉर्मेंस ज़्यादा बेहतर रहा है, इसीलिए इनको मैं इस टीम में शामिल करूँगा। हालांकि ज़्यादा लोगों ने पी सॉल्ट को लिया है, लेकिन दोस्तों आप डी विलास के साथ जाइएगा क्योंकि ऑलरेडी मैं एक टीम में आपको एक अकेले पी सॉल्ट को भी लेके दिखा चुका हूँ। बैटिंग की बात करें तो कॉलिन मुनरो है, डेविड टिम डेविड है और फिर से एस क्राफ्ट को मैंने इस टीम में लिया। अगर आप चाहे तो फिर से ई पॉलक को यहाँ पे ट्राई करना चाहे तो कर सकते हैं। तीन बैट्समैन के बाद मेरे पास इस टीम में चार ऑलराउंडर है। जी हाँ दोस्तों, अभी तक एक भी टीम में मैंने ऐसा नहीं किया है कि चार ऑलराउंडर लिए थे, अभी तक इस टीम में ही ले रहा हूँ चार ऑलराउंडर, और वहाँ पे भी बी डी ओलिवरा को मैं इस टीम में शामिल नहीं करूँगा। मोइन अली को तो लूँगा, उसके बाद डी जे ब्रावो को भी इस टीम में शामिल करूँगा। इसके अलावा मैंने यहाँ पर ई बर्न को भी नहीं लिया है, डी लम को भी नहीं लिया है और यहाँ पे एल वेल्स को मैं इस टीम में शामिल कर रहा हूँ और के अली टू को इस टीम में शामिल कर रहा हूँ। तो ऑफकोर्स थोड़े हटके मैंने ऑलराउंडर लिए हैं, लेकिन दोस्तों इसीलिए किया है कि ताकि आप ग्रैंड लीग ज़रूर जीत सके। गेंदबाजी पर चलते तो गेंदबाजी में मैं इस टीम के में तीन गेंदबाजों के साथ जा रहा हूँ, वो है आर ग्लिसॉन, पी ब्राउन और यहाँ पे तीसरा जो गेंदबाज है ए फिंच को इस टीम में ले रहा हूँ। तो ये इसका रीज़न है दोस्तों, क्योंकि ये काफ़ी अच्छे प्लेयर तो है ही, लेकिन ये 92 पॉइंट जो है उन्होंने एक ही मैच में दिए हैं। जी हाँ दोस्तों, लास्ट मैच ही वो खेल पाए अभी तक, बाकी पूरी मैचेस में वो ड्रॉप रहे थे। एक बार टीम प्रीव्यू करते हैं, उससे पहले कंटिन्यू पर क्लिक करके कैप्टन और वाइस कैप्टन देख लेते कि किसको बनाया है मैंने, और ज़रूर आप को दिखा देता हूँ।
ऊपर को बनियान नहीं दो अंदर।
तो सबसे पहले मैंने इस टीम में पी ब्राउन को कैप्टन बनाने जा रहा हूँ, जो कि काफ़ी बढ़िया रहा है, लेकिन काफ़ी कम लोगों ने इन पर भरोसा किया है एज अ कैप्टन। और वाइस कैप्टन बनाने जा रहा हूँ डी विलास, इन पर भी काफ़ी कम लोगों ने भरोसा किया है एज अ वाइस कैप्टन भी और कैप्टन भी। टीम प्रीव्यू ज़रूर करा दूंगा।
जैसे कि आप देख पा रहे मैंने सबसे पहले तो यहाँ पे डी विलास को लिया है एज अ विकेट कीपर, बाकी किसी और को नहीं लूँगा। बैटिंग पर चलते तो वही तीन बैट्समैन है, कॉलिन मुनरो, एस क्राफ्ट और टीम डेविड। आप यहाँ पे चेंज करना चाहे तो कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा कुछ ऑप्शन है नहीं, तो आप अपनी मर्ज़ी, आपकी मर्ज़ी, आपको चेंज करना है या नहीं करना है, आप पर छोड़ता हूँ मैं। यहाँ पे मैं ऑलराउंडर में ज़रूर कुछ सरप्राइजिंग डिसीजन लिए हैं मैंने, काफ़ी अच्छे अच्छे ऑलराउंडर यहाँ पे है, इसीलिए कुछ ऑलराउंडर को मुझे ड्रॉप करना पड़ा है। मैं यहाँ पे मोइन अली के साथ जा रहा हूँ, डीजे ब्रावो के साथ जा रहा हूँ, एल वेल्स के साथ जा रहा हूँ, के अली टू के साथ जा रहा हूँ। हाँ, कुछ प्लेयर ऑलराउंडर का परफॉर्मेंस थोड़ा डाउन है, लेकिन प्लेयर ज़रूर अच्छे हैं दोस्तों, ज़रूर उनको अपने साथ लीजिएगा और हो सकता है आज ये अच्छा कर परफॉर्मेंस कर दे और आपके ट्रंप कार्ड साबित हो जाए। और इतना भी बुरा परफॉर्मेंस नहीं रहा है, लेकिन जिनको ड्रॉप किया है उनका ज़्यादा शानदार परफॉर्मेंस रहा है। लेकिन ये रिस्की है, लेकिन अगर ये रिस्क हम लेते हैं और अच्छा हमारे टीम अच्छी पड़ जाती है तो आज आपको ग्रैंड लीग जीतने से कोई नहीं रोक सकता। इसीलिए मैंने इस तरह से चार ऑलराउंडर यहाँ पे ली है। अगर बात करें गेंदबाजी की तो आर ग्लिसॉन है, पी ब्राउन है और ए फिंच को मैंने इस टीम में लिया है। जैसे कि मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ कि ए फिंच ने सिर्फ एक मैच ही खेला है, उसमें नाइन्टी टू पॉइंट वन दिए, तीन या चार विकेट उन्होंने लिए थे पहले ही मैच में, तो ज़रूर आप इनको एक टीम में तो कम से कम ले ही सकते हैं, तो इसीलिए यहाँ पर मैंने उनको शामिल कर लिया है। तो कुल मिला के एक अच्छी खासी तो टीम बन चुके हैं, लेकिन कैप्टन और वाइस कैप्टन की बात करें तो यहाँ पे पी ब्राउन को किसी भी ज़्यादा लोगों ने कप्तान भी नहीं बनाया और डेव विलास को भी काफ़ी कम लोगों ने वाइस कैप्टन या कैप्टन बनाया। अगर आप इन दोनों को कैप्टन और वाइस कैप्टन बना लेते हैं और ये अगर दोनों अच्छा परफॉर्मेंस कर लेते हैं तो आज आपको ज़रूर ग्रैंड लीग जीतेंगे। आप, आप ग्रैंड लीग जीतने ही वाले दोस्तों, अगर अच्छा परफॉर्मेंस रहते हैं तो ज़रूर इस टीम को ग्रैंड लीग के लिए यूज़ करना है, स्मॉल लीग के लिए यूज़ नहीं करना है, आ, क्योंकि ग्रैंड लीग के लिए बेस्ट टीम है, लेकिन स्मॉल लीग के लिए थोड़ी मुश्किल है, मतलब थोड़ी रिस्की टीम है, तो इसीलिए इस टीम को सिर्फ और सिर्फ ग्रैंड लीग के लिए यूज़ करने की सलाह मैं दूंगा, स्मॉल लीग के लिए यूज़ करने की सलाह बिल्कुल भी नहीं दूंगा। तो कुल मिला के एक अच्छी खासी टीम बन चुके हैं, इसे क्लोज कर लेते, सेव कर लेते और आखिर में यही कहूँगा दोस्तों, इन तीन इन चारों टीमों में अगर आपको लगता है कुछ चेंजेस करने चाहिए या फिर लगता है कि कैप्टन और वाइस कैप्टन सही नहीं है तो आप ज़रूर चेंजेस कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा चेंजेस मत कीजिएगा। ज़्यादा चेंजेस करने जाएंगे तो थोड़ा रिस्की साबित हो सकता है। एक दो चेंजेस करेंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं रहेगा, कोई दिक्कत नहीं रहेगी। तो I hope आपको मेरी सभी टीमें और मेरा वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा, और अगर पसंद आया तो इसे लाइक शेयर और कमेंट ज़रूर कर दीजिए। चैनल को भी अगर अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करना ना भूले, ताकि ऐसे वीडियो आप तक पहुँचते रहे और आप अच्छे से अर्निंग करते रहे। और साथ ही साथ मैंने फिर से एक बार ज़रूर कहूँगा कि जिन जिन को वाइस कैप्टन बनाया, अगर आप उनको भी वो कैप्टन बनाना चाहे तो ज़रूर बना सकते हैं, क्योंकि ये भी शानदार प्लेयर है और परफॉर्मेंस भी इनका भी अच्छा रहा है, तो ज़रूर आप इस तरह से कर सकते हैं। लेकिन मैं आपको मतलब अलग अलग कॉम्बिनेशन देना चाहता था, इसीलिए मैंने सभी कैप्टन और वाइस कैप्टन इन चारों में अलग बनाए हैं। तो ऐसा मत समझिएगा ये वाइस कैप्टन अच्छे नहीं है, इनको भी आप कहीं ना कहीं कैप्टन बना सकते हैं और मल्टीपल टीम लगाते हैं तो ज़रूर बनाइएगा। आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you, धन्यवाद, गुड बाय, टेक केयर।